नमस्कार दोस्तों, sky educare यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त sk katariya. दोस्तों, rpsc के जो प्रीवियस एग्जाम्स के पेपर हैं यानी कि ओल्ड पेपर हैं, उनका एनालिसिस चल रहा है और इसी क्रम में ये वीडियो का थर्ड पार्ट है। इस सीरीज़ में हम R P S C second grade teachers के जो पेपर हैं उनका एनालिसिस कर रहे हैं। पिछले पार्ट तक हमने बावन क्वेश्चंस तक एनालिसिस कर लिए हैं और जो आगे वाले क्वेश्चंस हैं वो इस वीडियो के साथ कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आइए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं।
प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करें sky educare चैनल को और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।
भारत संघ के साथ जम्मू एवं कश्मीर राज्य का विलय पत्र हस्ताक्षरित किया गया। नीचे चार डेट दी गई हैं, आपको वो तारीख बतानी है जिसमें भारत संघ के साथ जम्मू कश्मीर के विलय होने का एग्रीमेंट जो था उस पर हस्ताक्षर हुए। पहला ऑप्शन है बाईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, दूसरा है चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, तीसरा ऑप्शन है पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को और चौथा ऑप्शन है छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। और यही इसका सही आंसर है, छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को ही उस पर हस्ताक्षर हुए। और इस प्रस्ताव को स्वीकार करके भारत सरकार ने सत्ताईस अक्टूबर को भारत की जो सेना है उसको कश्मीर भेजा और युद्ध समाप्ति पर जनमत संग्रह की शर्त के साथ कश्मीर को भारत का अंग बना लिया। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संस्था या संस्थाओं का प्रधान प्रधानमंत्री होता है? यहाँ पर कुछ संस्थाओं के नाम दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि इनमें से कौन कौन सी संस्था जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होता है। पहला ऑप्शन है वित्त आयोग, दूसरा है नीति आयोग, तीसरा है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग और चौथा ऑप्शन है विधि आयोग। तो इसका सही आंसर होगा, देखिए नीचे कूट भी दिया गया है कि कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव आपको करना है। तो पहला जो कूट है वो बोल रहा है ए बी सी, यानी वित्त आयोग, नीति आयोग और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, यानी इन तीनों का प्रधान प्रधानमंत्री होता है। तो ये गलत कूट है। दूसरा है ए बी डी, जिसमें वित्त आयोग, नीति आयोग और डी मीन्स विधि आयोग, तो ये भी गलत है। और तीसरा ऑप्शन है केवल बी, यानी नीति आयोग। हाँ, ये सही है, नीति आयोग का प्रधान प्रधानमंत्री होता है। बाकी के ये सारे ऑप्शन गलत हैं, तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर तीन, केवल बी।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक देश दक्षिणी एशियाई क्षेत्र सहयोग संगठन, जिसको हम सार्क कहते हैं, S double A R C, इसका सबसे बाद में बनने वाला सदस्य है? तो पहला ऑप्शन है मॉरिशस, दूसरा है श्रीलंका, तीसरा है नेपाल और चौथा है अफगानिस्तान। आपको बताना है कि सार्क का सबसे बाद में बनने वाला सदस्य राष्ट्र कौन सा है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, अफगानिस्तान। देखिए, इसकी स्थापना यानी सार्क की जो स्थापना है ये आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव और भूटान द्वारा मिलाकर के की गई थी। और अप्रैल दो हज़ार सात में संघ में चौदहवें शिखर सम्मेलन में अफगानिस्तान इसका आठवां सदस्य बना। यानी दो हज़ार सात में जो इसका चौदहवां शिखर सम्मेलन हुआ उसमें अफगानिस्तान भी इसका सदस्य बन गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर हुआ ऑप्शन नंबर चार, अफगानिस्तान। यानी सबसे बाद में सदस्य बनने वाला राष्ट्र कौन सा है? अफगानिस्तान। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की वर्तमान विधानसभा में एक जनवरी दो हज़ार सत्रह को कितनी महिला विधायक हैं? ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है एक तरह से। तो इसमें ऑप्शन में पहला दिया गया है उन्नीस, दूसरा है तीस, तीसरा सत्ताईस और चौथा है बाईस। तो इसका सही आंसर होगा सत्ताईस, यानी ऑप्शन नंबर तीन। देखिए, धौलपुर उपचुनाव जो हुए थे अप्रैल दो हज़ार सत्रह में, इसमें शोभा रानी के जीतने के बाद वर्तमान में महिला विधायकों की संख्या अट्ठाईस हो गई है। ये थोड़ा पुराना आंकड़ा है तो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार द्वारा ई धरती कार्यक्रम प्रारंभ किया गया है जिसका संबंध है राज्य के समस्त गांवों के राजस्व मानचित्रों के डिजिटलीकरण से। दूसरा ऑप्शन है राज्य की सभी तहसीलों के डिजिटलीकरण से, ये गलत ऑप्शन है। महिला सुरक्षा हेतु सभी महत्वपूर्ण स्थानों पर कैमरा लगाए जाने से, ये भी गलत है। गूगल मैप की भांति एक पथ प्रदर्शक यानी नेविगेशन मानचित्र की परियोजना से, ये भी गलत है। तो इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर एक, राज्य के समस्त गांवों के राजस्व मानचित्रों के डिजिटलीकरण से इसका अर्थ लिया जाता है। देखिए, समस्त राजस्व रिकॉर्ड ऑनलाइन करने के लिए राजस्थान सरकार ने राजस्व विभाग ई धरती प्रोग्राम लागू किया है और इस प्रोग्राम के द्वारा भू अभिलेख, जमाबंदी, नक्शे ये ऑनलाइन हम कंप्यूटर से प्राप्त कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, किशोरी शक्ति योजना संबंधित है बालिकाओं की सुरक्षा से। दूसरा ऑप्शन है बेटी के विवाह हेतु माता पिता को वित्तीय सहायता प्रदान करने से। तीसरा ऑप्शन है किशोर बालिकाओं की पौष्टिकता एवं स्वास्थ्य स्तर की अभिवृद्धि से। और चौथा ऑप्शन है किशोर बालिकाओं को प्रत्यक्ष वित्तीय सहायता प्रदान करने से। तो इसका आंसर है किशोर बालिकाओं की पौष्टिक एवं स्वास्थ्य स्तर की अभिवृद्धि से। देखिए, इस योजना के अंतर्गत ग्यारह से अट्ठारह वर्ष की किशोरियों को शामिल किया जाता है। वह किशोरी शक्ति योजना के उद्देश्य की प्राप्ति के लिए बालिका मंडल का गठन किया जाता है एवं इन मंडलों की बैठकों के दौरान बालिकाओं को स्वच्छता, गृह प्रबंध, पोषण, बाल अधिकार, महिलाओं के अधिकार एवं विभिन्न विभागों की योजनाएं एवं कार्यक्रमों के प्रति समझ विकसित की जाती है। ये इसका मुख्य उद्देश्य है किशोरी शक्ति योजना का। तो इसका आंसर मैंने आपको बताया ऑप्शन नंबर तीन, किशोरी बालिकाओं की पौष्टिकता एवं स्वास्थ्य स्तर की अभिवृद्धि से ये संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की तीनों सेनाओं की सात कमानों के कमांडरों का तैंतीसवां सम्मेलन जुलाई दो हज़ार सोलह में कहाँ आयोजित किया गया? ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है उस टाइम का। ये इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है जैसलमेर, दूसरा है बीकानेर, तीसरा है जयपुर और चौथा है जोधपुर। तो इसका आंसर होगा जोधपुर। तैंतीसवां सम्मेलन जुलाई दो हज़ार सोलह में जोधपुर में ही आयोजित किया गया था। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर चार। देखिए, यह सम्मेलन जोधपुर के वायुसेना स्टेशन के दक्षिणी पश्चिमी वायु कमान मुख्यालय भारतीय वायुसेना के आतिथ्य में शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य तीनों सेनाओं के बीच परस्पर सहयोग, समन्वय, एकता और मजबूती स्थापित करना था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार द्वारा नवंबर दो हज़ार सोलह में ग्लोबल राजस्थान एग्रीटेक मीट का आयोजन किया गया। तो ये आपको बताना है कहाँ किया गया, उदयपुर में, गंगानगर में, जयपुर में या फिर सीकर में। तो इसका आंसर होगा जयपुर में। ग्लोबल राजस्थान एग्रीमेट मीट, जिसको ग्राम नाम से भी हम जानते हैं, दो हज़ार सोलह में राजस्थान में कृषि आधारित गतिविधियों के तकनीकी नवाचार को बढ़ावा देकर के रोजगार सृजन करने के उद्देश्य से नवंबर दो हज़ार सोलह में जयपुर के सीतापुरा में स्थित Jaipur exhibition and convention centre G E C C में इसका आयोजन किया गया था। तो ये ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सर्वप्रथम I S O प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली बाड़मेर जिले की ग्राम पंचायत कौन सी है? पहला ऑप्शन है रोहिड़ी, दूसरा है रनसर, तीसरा है बलेवा और चौथा है गंगाला। तो इसका सही आंसर होगा गंगाला, ऑप्शन नंबर चार। देखिए, सबसे पहले ये समझना है कि I S O क्या है। इसका फुल फॉर्म है अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन और इसके द्वारा यह प्रमाण पत्र जारी किया जाता है और मान्यता और प्रमाणन निकायों द्वारा इसका प्रबंधन किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य खेल है। तो आप सभी जानते होंगे राजस्थान का राज्य खेल क्या है। पहला ऑप्शन है फुटबॉल, दूसरा है कबड्डी, तीसरा है बास्केटबॉल और चौथा है तैराकी। तो बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो कबड्डी इसका ऑप्शन सही मान लेते हैं, लेकिन इसका ऑप्शन नंबर तीन जो है ये इसका राइट आंसर होगा, बास्केटबॉल राजस्थान का राज्य खेल है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जूनियर ओपन स्क्वॉश प्रतियोगिता दो हज़ार सोलह का आयोजन स्थल है जयपुर, दिल्ली, उदयपुर या फिर पटियाला। तो इसका सही आंसर होगा जयपुर। बर्लिन जर्मनी में आयोजित वर्ल्ड टेबल टेनिस चैंपियनशिप दो हज़ार सोलह की विजेता भारतीय टीम के सदस्य थे शुभम ओझा जयपुर, अमित थानवी जोधपुर, कलीम खान चूरू और पंकज विश्वकर्मा अजमेर। तो इसका सही आंसर होगा Pankaj Vishwakarma Ajmer. World railway table tennis championship का आयोजन सत्रह अक्टूबर दो हज़ार सोलह से बाईस अक्टूबर दो हज़ार सोलह तक किया गया था। अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार सोलह के पैरा ओलंपिक के दौरान देवेंद्र झाझरिया ने किस खेल में नया विश्व रिकॉर्ड बनाया? पहला ऑप्शन है तीरंदाजी, दूसरा है गोला फेंक, तीसरा है भाला फेंक जिसको जेवलिन थ्रो कहते हैं और चौथा ऑप्शन है जूडो। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, भाला फेंक या जेवलिन थ्रो। देखिए, रियो पैरा ओलंपिक दो हज़ार सोलह का आयोजन रियो डी जेनेरियो जो ब्राज़ील में है उसमें सात सितंबर से अट्ठारह सितंबर दो हज़ार सोलह तक इसका आयोजन किया गया। इसमें भारत ने चार पदक जीते, जिसमें दो स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य। तो इस प्रकार से चार कुल पदक भारत ने जीते थे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह में तिलहन की पैदावार हुई थी। पहला ऑप्शन है अट्ठाईस दशमलव निन्यानवे लाख टन, दूसरा है छत्तीस दशमलव अठहत्तर लाख टन, तीसरा ऑप्शन है तिरपन दशमलव चौदह लाख टन और चौथा ऑप्शन है साठ दशमलव इकतालीस लाख टन। तो इसका सही आंसर होगा तिरपन दशमलव चौदह लाख टन। देखिए, तिलहन की खेती के लिए बलुई और दोमट मिट्टी जिसमें जीवांश की मात्रा हो उपयुक्त रहती है और इस मिट्टी का पी एच मान है वो आठ दो होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, नाबार्ड की स्थापना हुई थी। नाबार्ड यानी राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, तो इसकी स्थापना आपको बतानी है। पहला ऑप्शन है बारह जुलाई उन्नीस सौ अस्सी, दूसरा ऑप्शन है बारह जुलाई उन्नीस सौ तिरासी और तीसरा ऑप्शन है बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी और चौथा है बारह जुलाई उन्नीस सौ पिचासी। तो इसका सही आंसर है बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी। देखिए, जो नाबार्ड जो है यानी राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक जो है, इसकी स्थापना बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को की गई और बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को कृषि वित्त क्षेत्र की एक अग्रणी संस्था के रूप में नाबार्ड की स्थापना सौ करोड़ रुपए की पूंजी के साथ की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। ये बात आपको ध्यान जरूर रखनी है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकरण स्थित है। ऑप्शन नंबर एक हैदराबाद, दूसरा ऑप्शन है पूना, तीसरा ऑप्शन है लखनऊ और चौथा है दिल्ली। तो इसका आंसर होगा दिल्ली, ऑप्शन नंबर चार। देखिए, राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकरण का कार्य उपयुक्त नीतियों, कार्यक्रमों, व्यावसायिकता निर्माण क्षमता, निगरानी और मूल्यांकन के द्वारा वर्षा आधारित कृषि को क्षमतानुसार उपयोगी और समरूप बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है। ये बात आपको इसमें ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह में दुग्ध उत्पादन हुआ था एक सौ उनचालीस दशमलव छियालीस लाख टन, एक सौ उनहत्तर दशमलव चौंतीस लाख टन, एक सौ अस्सी दशमलव तिहत्तर लाख टन और एक सौ तिरपन दशमलव उनहत्तर लाख टन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, एक सौ उनहत्तर दशमलव चौंतीस लाख टन। और यह देश में दूध उत्पादन में दूसरे स्थान पर है और दो हज़ार पंद्रह में इससे लगभग सत्रह सौ करोड़ टन दूध का उत्पादन किया गया। अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल साक्षरता दर थी छियासठ दशमलव एक प्रतिशत, छिहत्तर दशमलव पाँच प्रतिशत, साठ दशमलव जीरो प्रतिशत या फिर सत्तावन दशमलव एक प्रतिशत। तो इसका सही आंसर होगा छियासठ दशमलव एक प्रतिशत। साक्षरता में दो हज़ार एक के मुकाबले दो हज़ार ग्यारह में वृद्धि हुई।
और कितनी वृद्धि हुई? पाँच दशमलव सेवन प्रतिशत की वृद्धि हुई। सर्वाधिक साक्षरता वाले जिले जो हैं उसमें शामिल किया गया कोटा को, जिसकी छिहत्तर पॉइंट छः प्रतिशत वो है साक्षरता। जयपुर पिचहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत, झुंझुनू चौहत्तर दशमलव तेरह प्रतिशत। और न्यूनतम साक्षरता वाला जिला अगर पूछा जाए तो आपको ध्यान में रखना है जालोर, दूसरे नंबर पर सिरोही और तीसरे नंबर पर है प्रतापगढ़। अगला क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक ने सामोआ के द्वीप पर अनुदैर्ध्य अध्ययन किए? पहला ऑप्शन है होलिगवर्थ, दूसरा है मार्गरेट मीड, तीसरा है स्टेनले हॉल और चौथा है फ्रायड। तो इसका आंसर होगा मार्गरेट मीड, ऑप्शन नंबर है दो। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का परित्याग किया, फिर उसने अपने मन का त्याग किया, उसके बाद उसने चेतना का त्याग किया और अब वह व्यवहार की विधि को स्वीकार करता है। ये कथन किसका है? पहला ऑप्शन है मन, दूसरा है जे बी वाटसन, तीसरा है वुडवर्थ और चौथा है मैकडूगल। तो ये कथन है ऑप्शन नंबर तीन वुडवर्थ का। देखिए, वुडवर्थ ने ये कथन इसलिए किया था क्योंकि मनोविज्ञान को पहले आत्मा का विज्ञान माना जाता था, इसके बाद में इस परिभाषा को नकार दिया गया और इसे मन का विज्ञान माना जाने लगा। और इसके बाद में मन का विज्ञान जो परिभाषा है, मन या मस्तिष्क का विज्ञान ऐसा माना जाता था, तो इसे भी नकार दिया गया, अस्वीकार कर दिया गया और चेतना का विज्ञान माना जाने लगा। और इसके बाद में इसके इस स्वरूप को भी अस्वीकार करते हुए व्यवहार का विज्ञान इसे मान लिया गया। इसलिए वुडवर्थ ने कहा कि सर्वप्रथम मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का परित्याग किया, फिर उसने अपने मन का त्याग किया, उसके बाद उसने चेतना का त्याग किया और अब वह व्यवहार की विधि को स्वीकार करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि या सूझ द्वारा सीखना सिद्धांत किसने दिया? पहला ऑप्शन है कर्ट लेविन, दूसरा है कोहलर, तीसरा है ए बंडूरा और चौथा ऑप्शन है गुथरी। तो ये दिया था कोहलर ने, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक को महत्वपूर्ण मानते हैं? पहला ऑप्शन है नैतिक, दूसरा है शारीरिक, तीसरा है आनुवांशिक और चौथा है सामाजिक। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, सामाजिक।
अगला क्वेश्चन है, जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों में सीखने पर किसी भी प्रकार से कोई प्रभाव नहीं डालता तो यह कहलाता है। अधिगम का सकारात्मक हस्तांतरण, अधिगम का शून्य स्थानांतरण, अधिगम का नकारात्मक स्थानांतरण या फिर अधिगम का आ, समस्या समाधान अधिगम। तो ये चार ऑप्शन हैं और पूछा यह जा रहा है कि जब पूर्व का अधिगम यानी पहले से सीखी हुई बात नई परिस्थितियों में सीखने पर किसी भी प्रकार से कोई प्रभाव नहीं डालता है तो इसको कहते हैं अधिगम का शून्य स्थानांतरण। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला क्वेश्चन है, स्किनर द्वारा प्रतिपादित अधिगम सिद्धांत है। चार ऑप्शन है, शास्त्रीय अनुबंध, दूसरा है क्रिया प्रसूत अनुबंध, तीसरा है अंतर्दृष्टि अधिगम और चौथा है प्रयत्न एवं भूल अधिगम। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, क्रिया प्रसूत अनुबंध। ये स्किनर के द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ तक छिहत्तर यानी छिहत्तर प्रश्नों को हल कर लिया है और इसके आगे जो क्वेश्चन बच गए हैं उन्हें हम इसी वीडियो के अगले पार्ट में देखेंगे। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक व शेयर ज़रूर करें और अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से निसंकोच सुझाव भी दे सकते हैं। जल्द ही मिलते हैं इसी वीडियो के अगले पार्ट में, तब तक के लिए नमस्कार।